इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि सेफोटाक्सिम इंजेक्शन का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है। सेफोटाक्सिम इंजेक्शन को कैसे लगाया जाता है। और सेफोटाक्सिम इंजेक्शन की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यहाँ भी discuss करेंगे कि किन conditions में सेफोटाक्सिम इंजेक्शन को लगाना recommended नहीं होता है सेफोटाक्सिम इंजेक्शन सेफलोस्पोरिन ड्रग प्लास की एक अन्टिबायोटिक दवा है सेफोटाक्सिम इंजेक्शन का उप्योग शरीर में bacterial infection होने पर किया जाता है जैसे तवचा पर कोई घाव या तवचा पर कोई इंफेक्शन होने पर, फेफ़रों में इंफेक्शन होने पर, निमोनिया होने पर, पेट में इंफेक्शन होने पर, दातों या मसूरों में इंफेक्शन होने पर, जोडों या हड्डियों में इंफेक्शन होने पर और कान न सकता है शरीर में इंफेक्शन होने पर आपको बुखार हो सकता है इसलिए बुखार होने पर भी आपका डॉक्तर सेफोटाक्सिन इंजेक्शन को लगाने की सलाह दे सकता है कोई सर्जिरी से पहले और सर्जिरी के बाद इंफेक्शन को रोकने के लिए और इंफेक्शन को ठी करने के लिए भी डॉक्टर सेफोटाक्सिम इंजेक्शन को लगाने की सला दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशन्स हैं जिन में आपका डॉक्टर सेफोटाक्सिम इंजेक्शन को लगाने की सला दे सकता है। सेफोटाक्सिम इंजेक्शन 125 mg, 250 mg, 500 mg और 1000 mg की स पसंदा रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि सेफोटाक्सिम इंजेक्शन की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में सेफोटाक्सिम इंजेक्शन की वज़से कोई साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, दस और लिवर एंजाइम बढ़ सकते हैं, एलर्जिक रियेक्शन किसी को भी और किसी भी दवा से हो सकता है, यदि आपको सेफोटैक्सिन इंजेक्शन को लगवाने के बाद सांस लेने में दिक्कत, गले मूँ वोठ या त्वचा पर सूजन, त्वचा पर खुजली, रैशेस या एकदम से बुखार होता है, तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षन एलर्जिक रियेक्शन के हो सकते हैं, और एलर्जिक रियेक्शन होने पर तुरंत मेडिकल ट्री यानि मासपेशियों में और इंट्रावेनिसली यानि नसों के द्वारा, लेकिन ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर सेफोटैक्सिम इंजेक्शन को केवल इंट्रावेनिसली यानि केवल नसों के द्वारा ही लगाने की सलाह देते हैं, सेफोटैक्सिम इंजेक्शन की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है। इसलिए आपको सेफोटाक्सिम इंजेक्शन को लगवाने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि सेफोटाक्सिम इंजेक्शन को लगवाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। आपको सेफोटाक्सिम इंजेक्शन को उतने समय तक पूरा लगवाना चाहिए। जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने सेफोटाक्सिम इंजेक्शन को लगवाने की सला दी है। क्योंकि सेफोटाक्सिम इंजेक्शन को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इंफेक्शन वापिस आ सकता है। सेफोटाक्सिम इंजेक्शन प्रेगनेंसी केटेगरी B की दवा है। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को डॉक्टर सेफोटाक्सिम इंजेक्शन को जरुरत पढ़ने पर लगाने की सलाह दे सकते हैं। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को सेफोटैक्सिन इंजेक्शन को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लगवाना चाहिए। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका सेफोटैक्सिन इंजेक्शन से संबन्धित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं कर दो